हेलो, हाय, नमस्ते। संजीशाज किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं सोयाबीन की रेसिपी बना बहुत ही चटपटी, खट्टी, मीठी, तीखी ऐसी अपनी सोयाबीन की सब्जी यहाँ पर देखिए किस तरह से तैयार है। तो चलिए देखते हैं ये सब्जी बनाने के लिए क्या-क्या चाहिए और कैसे बनती है। उसके लिए सबसे पहले मैंने एक बाउल में सोयाबीन लिए हैं, बहुत सारे सोयाबीन लिए हैं। उसमें पानी डालकर पंद्रह मिनट के लिए अपन उसे भीगने के लिए रख दें। भीगने के बाद ये बहुत ही अच्छे सॉफ्ट हो जाएंगे, जूसी हो जाएंगे, सब्जी में भी टेस्ट अच्छा आ जाएगा। इसलिए इन, इनको पहले भिगो के ले लेंगे अपन। ये देखिए पंद्रह मिनट के लिए मैंने यहाँ पे सोयाबीन को भिगो लिया है, कितने सॉफ्ट हो गए हैं देखिए। अब इनका पानी मैं निचोड़ लूँगी, ये पानी फेंकना नहीं है, ये पानी अपन सब्जी में यूज़ करेंगे। सारे सोयाबीन निचोड़ लेंगे अपन पहले और उसमें फिर मैरिनेशन करेंगे पहले। उसके मैरिनेशन के लिए मैंने यहाँ पे दही लिया है, हल्दी, रेड चिली पाउडर, धनिया पाउडर, नमक, धनिया, ये सब लिया है मैंने। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, कोटिंग हो जाएगा अपने सोयाबीन को। इस तरह से उसको अपन को मिक्स करना है। चम्मच से कीजिए, हाथ से कीजिए, लेकिन हाथ से अच्छा मिक्स हो जाता है। सोयाबीन को अपन मैरिनेट करके आधे घंटे के लिए रख देंगे। तब तक अपन बाकी की तैयारी कर लेते हैं। बाकी की तैयारी में मैंने यहाँ पे टमाटर को बारीक कट कर लिया है। यहाँ पे मैंने एक टमाटर लिया है, दो प्याज मैंने बारीक कट कर लिए हैं। तड़के के लिए कड़ी पत्ता, अदरक, लहसुन और मिर्च का पेस्ट लिया है। ऊपर से अपन इसमें धनिया भी डालेंगे। तो ये सब अपने सोयाबीन की सब्जी की तैयारी है। चलिए फट से बना लेते हैं सोयाबीन की सब्जी। सोयाबीन की सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक पैन गरम कर लिया है। उसमें मैंने दो चम्मच तेल डाला है। राई, जीरा, कड़ी पत्ता डालूंगी। उसके बाद प्याज भी अपन इसमें डालेंगे। प्याज को अच्छे से गोल्डन होने तक अपन को फ्राई करना है ताकि प्याज का कच्चापन निकल जाए और प्याज अच्छे से फ्राई हो जाए। प्याज को फ्राई कर लेते हैं पहले अपन। प्याज को फ्राई होने में टाइम नहीं लगेगा। देखिए यहाँ पर अपने प्याज फ्राई होने आए हैं। अब ये अपने प्याज यहाँ पे पूरी तरह से फ्राई हो गए ना। अब इसमें अदरक, लहसुन और मिर्च का पेस्ट अपन डालेंगे। यहाँ पे मैंने दो चम्मच अदरक, लहसुन, मिर्च का पेस्ट लिया है। अदरक, लहसुन, मिर्च का पेस्ट भी अपन को पका लेना है ताकि उनका कच्चापन निकल जाए। अदरक डाला है ना तो कढ़ाई को चिपकने का रहता है, तो इसलिए इसे लगातार थोड़ा थोड़ी देर हिलाते रहिएगा ताकि वो चिपके नहीं नीचे। और अदरक, लहसुन और मिर्च की पेस्ट जैसे अपनी फ्राई हो जाएगी, इसमें अपन मसाले डालेंगे सूखे। उसमें मैं हल्दी, रेड चिली पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला, किचन किंग मसाला, नमक, ये सब डाली हूँ। और मसाले को अच्छे से प्याज और अदरक, लहसुन, मिर्च के साथ अपन मिक्स कर लेंगे। अपने मसाले सारे मिक्स होने के बाद इसमें अपन टमाटर भी डालेंगे। टमाटर को भी अपन को मसाले के साथ मिक्स कर लेना है।
टमाटर को भी अपन थोड़ी देर फ्राई कर लेंगे। उसके बाद इसमें जो अपन ने सोयाबीन भिगोए थे ना, वही पानी इसमें अपन डालेंगे और ये पानी में अपने मसाले पूरी तरह से पका लें। ये पानी जैसे जैसे कम होता जाएगा वैसे वैसे अपने मसाले भी पकेंगे और तेल भी छूटेगा। देखिए तेल भी छूटा है अपने मसाले को। इस पर मैंने ऊपर से थोड़ा सा धनिया डाला है। थोड़ा धनिया अभी डालूँगी, थोड़ा धनिया बाद में डालूँगी। देखिए कितने अच्छे से अपना मसाला फ्राई हो गया है, तेल भी कितने अच्छे से ऊपर आया है, ये देखिए। यहाँ पर अपना सोयाबीन का मसाला पूरी तरह से बनकर तैयार है। अब जो अपन ने मैरिनेट किए हुए सोयाबीन है ना, वो इसमें डालूँगी मैं। सोयाबीन को डालने के बाद उनको भी अपने मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। अपने सोयाबीन यहाँ पे भिगो भिगोए हुए हैं ना, इसलिए उसको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा सब्जी बनने में। उनको सारे मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। मसाले के सोयाबीन के साथ मिक्स होने के बाद देखिए उसमें थोड़ा सा अपन पानी ऐड करेंगे। ये पानी भी वो सोयाबीन भिगोए हुए थे ना अपने, वही पानी मैं इसमें डालूँगी। पहले उनको अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने, अब ये पानी मैं उसमें डालूँगी और ये पानी के साथ अपने सोयाबीन और मसालों को थोड़ी देर पका लूँगी मैं।
चलिए एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। चलिए एक बार सब्जी को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। हमारे यहाँ बच्चों को सोयाबीन बहुत ही पसंद है। हमारे यहाँ हमेशा बनता ही है सोयाबीन। सोयाबीन प्रोटीन से भरपूर होता है, इसलिए सबको ही सोयाबीन खाना ही चाहिए। पानी डालने के बाद मैंने सब्जी को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इस पर अपन ढक्कन रखेंगे और पाँच मिनट के लिए उसे मीडियम गैस पर पका लेंगे। अपनी सब्जी तब रेडी हो जाएगी। देखिए पाँच मिनट हो गए हैं। चलिए ढक्कन खोलकर देखते हैं अपनी सब्जी किस तरह से बनी है। ये देखिएगा, अच्छे से बन गई है ना अपनी सब्जी। इसे अब बिना ढक्कन के मैं पाँच मिनट के लिए पका लूँगी। फिर ये अच्छे से तेल भी इसका ऊपर आ जाएगा। देखिए अपनी सब्जी बनकर पूरी तरह से तैयार है। तेल का तरन भी देखिए कैसे ऊपर आया है। चलिए अब अपन इसकी प्लेटिंग करेंगे। कोई भी सब्जी जब तेल छोड़ देती है ना तो समझ जाना है कि अपनी सब्जी बन गई है। ये देखिए अपनी सब्जी यहाँ पर बन गई है। चलिए अब थोड़ा सा धनिया ऊपर से डाल देती हूँ मैं और फिर इसके बाद मैं प्लेटिंग करूँगी। देखिए बन गई ना फटाफट अपनी सब्जी। चलिए प्लेटिंग कर लेते हैं अपन इसकी। आप ये वीडियो ज़रूर देखिएगा। ये देखिए अपनी सब्जी की कंसिस्टेंसी कितनी अच्छी बनी है। पतली तो बिल्कुल नहीं है, सूखी सूखी अच्छे से, और मसाला भी अच्छे से लग गया है सोयाबीन को। खाने में तो ये बहुत ही टेस्टी लगने वाली है। आप भी इसे घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा?
आज का मेरा ये सोयाबीन की सब्जी का वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा, साथ में ही सब्सक्राइब भी कीजिएगा। आपके सपोर्ट से ही मुझे नए नए वीडियो बनाने के लिए प्रेरणा मिलती है, इसलिए आपका सपोर्ट मेरे साथ हमेशा रखिएगा। चलिए जल्दी मिलेंगे अपन नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपनी केयर लीजिएगा, अपने परिवार की केयर लीजिएगा। चलिए तब तक के लिए सबको बाय।